Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है भाई, जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाएगा, साथ ही इस सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा कि भाई वह सभी भी यहाँ पर क्लास से जुड़ सकें। तो आज की अपनी इस क्लास में हम लोग कवर करने जा रहे हैं Harappa सभ्यता के कुछ इम्पोर्टेंट स्थल्स के बारे में। Harappa सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण जो कि साइट्स हैं जिनके बारे में पूछ लिया जाता है कि भाई उन साइट्स की खुदाई कब की गई थी, किसके द्वारा की गई थी, साथ ही वहां से किन किन चीजों के अवशेष मिले हैं, यह सभी आपके पूछ लिए जाते हैं। तो एक बार आप सभी जरा यहाँ पर देख लीजिएगा कि वॉइस वगैरह सभी आप लोगों को यहाँ पर क्लियर है। चलिए चलिए सो क्लियर है भाई, यहाँ पर फिर स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर जल्दी से ही सभी आप सभी जरा यहाँ पर आंसर करना देखेंगे कि आंसर कैसे अपने यहाँ पर रहेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर फर्स्ट स्लाइड के साथ में। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आपको साइट्स के नाम दिए गए हैं, यहाँ पर जो कि उसके उत्खनन करता है, यहाँ पर उनकी लोकेशन है और यहाँ पर जो कि उनसे चीजें यहाँ पर मिली हैं वो सभी यहाँ पर आपको दी गई हैं। ठीक है, चलिए जरा जल्दी से यहाँ पर देखना शुरू करते हैं क्या हो जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे Harappa के बारे में। इसकी जो खुदाई है यह है 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा यहाँ पर की गई थी, जो कि कहाँ पर इसकी लोकेशन है, इसकी जो लोकेशन है यह है पंजाब का जो कि क्षेत्र है, जो कि पाकिस्तान के एरिया में यह पड़ता है और भारत में भी इसका क्षेत्र आता है और यह रावी नदी के किनारे पर यहाँ पर स्थित रहा है। तो यहाँ पर Harappa सभ्यता के अवशेष यहाँ पर मिले थे। यहाँ से जो कि है stand stone statue of human anatomy यानी कि मानव शरीर संरचना विज्ञान की बलुआ पत्थर की मूर्तियां मिली हैं, ग्रैंडीज यानी कि अन्न भंडार मिले हैं और बैलगाड़ियां यहाँ से मिली हैं। ठीक है, इसके बाद आगे देख लेते हैं यहाँ पर Mohenjo-daro. Mohenjo-daro की बात कर लेते हैं जिसे कि मृतकों का टीला कहा जाता है। 1922 में 1922 में राखल दास बनर्जी यानी कि आर डी बनर्जी के द्वारा इसकी खुदाई कराई गई थी। इसका जो क्षेत्र है यह है पाकिस्तान का, जो कि पंजाब के एरिया में, सॉरी पंजाब का एरिया जो कि पाकिस्तान के यहाँ पर आता है लरकाना जिला, वहां पर इसकी लोकेशन मिली है जो कि सिंधु नदी के तट पर यह स्थित है। और ये ध्यान रखिएगा कि Mohenjo-daro की जो कि लोकेशन है यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान में है, यानी कि भारत से बाहर है। यहाँ से वो यहाँ से एक ग्रेट बाथ मिला है। इसके साथ ही यहाँ पे ग्रैंडरीज यानी कि अन्न के भंडार भी मिले हैं। ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल यानी कि कांस्य नृत्य करने वाली लड़की की मूर्ति मिली है। इसके साथ ही यहाँ पर पशुपति महादेव की मोहर भी मिली है, यानी कि जो मोहर मिली थी उन पर पशुपति महादेव जो कि बीच में उन्हें सेज पर एक बिठाया हुआ है, आसपास उनके जानवर बिठाए हुए हैं, पैरों की तरफ उनके हिरण बनाए हुए हैं। इस तरह की करेंसी यहाँ पर मिली थी। यहाँ पर दाढ़ी वाले आदमी की स्ट्रीट लाइट मूर्ति भी मिली है और बुने हुए कपास का एक टुकड़ा भी मिला है कि यह कपास की खेती किया करते थे और शायद यह उनको बुनकर के कपड़ा भी बनाया करते थे। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर आगे आ जाते हैं, क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका सूत कैंडोर की बात कर लेते हैं। 1929 में इसकी खोज की गई थी, स्टीन के द्वारा खुदाई करवाई गई थी। भारत पाकिस्तान के दक्षिण पश्चिमी बलूचिस्तान प्रांत में दस्त नदी के किनारे पर यह स्थित है। इसकी अगर बात कर लेते हैं तो Harappa और बेबीलोन के बीच में जो यहाँ पर व्यापार किया जाता था तो इसके कुछ पॉइंट्स इससे मिले हैं। द नेक्स्ट है चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो की बात कर लेते हैं तो 1931 में एनजी मजूमदार के द्वारा इसकी खुदाई कराई गई थी। यह सिंधु नदी के यहाँ पर स्थित है, जिसके क्षेत्र को सिंध के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। ठीक है, यहाँ की अगर बात करते हैं तो यहाँ से मनका बनाने वाली दुकान के अवशेष मिले हैं। यहाँ पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के भी पद चिन्ह यहाँ पर मिले हैं, यानी कि यह बिल्ली और कुत्ते से भी यहाँ पर अवगत थी। ठीक है, आगे आ जाते हैं द नेक्स्ट यहाँ पर। चलिए द नेक्स्ट है यहाँ पर अमरी। अमरी की बात कर लेते हैं। इसकी खुदाई भी एनजी मजुमदार की अध्यक्षता में 1935 में की गई थी। यह सिंधु नदी के तट पर ही स्थित है और यहाँ से मृग साक्ष्य यहाँ पर मिले थे। क्या हो जाएगा? मृग के साक्ष्य यानी कि एविडेंस यहाँ पर मिले थे। द नेक्स्ट है कालीबंगा। कालीबंगा की बात कर लेते हैं तो घोष के द्वारा 1953, हो सकता है कहीं पर आपको 1951 भी मिले, तो इस दौरान इसकी खुदाई कराई गई थी। कहाँ पर है यह? तो राजस्थान की जो कि घग्गर नदी है, घग्गर नदी के किनारे पर यह बसा हुआ था। यहाँ से क्या हो जाएगा? अग्निवेदी, यानी कि होता है ना कि भाई जो कि अग्निकुंड होता है उसमें आहुतियां दी जाती हैं, तो उसके अवशेष यहाँ से मिले हैं। ठीक है, यहाँ से कैमल बोन्स यानी कि ऊंट की हड्डियां भी मिली हैं यहाँ से। यहाँ से वुडन प्लग यानी कि लकड़ी का हल भी मिला है। इट मीन्स कि भाई यह लोग लकड़ी के हल के प्रयोग से खेतों की जुताई यानी कि प्लगिंग भी किया करते थे। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट है यहाँ पर आगे आ जाते हैं, देखिएगा लोथल। क्या हो जाएगा? लोथल। लोथल की बात कर लेते हैं तो इसकी खुदाई 1953 के समय में आर राव के द्वारा की गई थी। कैम्बे की खाड़ी के पास में भोगावो भोगावो नदी के किनारे पर बसा हुआ यह क्षेत्र मिला था, जो कि कहाँ पर है? गुजरात में है। लोथल की बात कर लेते हैं तो फर्स्ट मैन मेड पोर्ट, देखिएगा भारत में सबसे पहला मैन मैन मेड पोर्ट जो कि अभी तक के एविडेंस से हमें मिला है वह लोथल ही है। लोथल भारत के सबसे पुराने बंदरगाह के रूप में जाना जाता है, जो कि हड़प्पा सिविलाइजेशन के समय पर यह डेवलप किया गया था, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ से डॉकयार्ड यानी कि गोदी खाना के अवशेष मिले हैं, यहाँ से चावल की भूसी के भी अवशेष मिले हैं कि शायद यह इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया करते थे। और भाई अग्निवेदिया हो गई, और यहाँ पर चेस प्लेइंग यानी कि शतरंज के खेलने के भी अवशेष यहाँ पर मिले हैं। इसके बारे में याद रखिएगा कि उस समय यह एक पोर्ट के रूप में यहाँ पर यूज किया जाता था और इसके माध्यम से मेसोपोटामिया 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 से जो कि यहाँ पर लोग थे यह आयात निर्यात किया करते थे। तो इसका यूज वह बंदरगाह के तौर पर यानी कि पोर्ट के तौर पर किया करते थे। द नेक्स्ट है यहाँ पर सूरकोटदा। सूरकोटदा की बात कर लेते हैं। 1964 में इसकी खुदाई कराई गई थी जेपी जोशी के द्वारा। गुजरात क्या हो जाएगा इसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो भाई गुजरात में इसकी यहाँ पर लोकेशन है। यहाँ की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर बोन्स ऑफ हॉर्स यानी कि घोड़ों की हड्डियां मिली थी। इसके साथ ही यहाँ पर बीड्स यानी कि मोती भी मिले थे। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा कि जो हड़प्पा सभ्यता रही है इनके दौरान घोड़ों के अवशेष तो मिले हैं, इनकी हड्डियां, इनके पद चिन्ह तो मिले हैं, लेकिन ये लोग घोड़ों के घोड़ों के प्रयोग से जागरूक नहीं थे। जैसे कि आर्यास के समय में वह लोग घोड़ों का प्रयोग करते थे, राजा महाराजा हुए हैं रथ के लिए, घुड़सवारी के लिए। मेन उनका जो एक ट्रांसपोर्ट वाला जरिया था यह घोड़ों के माध्यम से ही क्या करते थे। उस समय एयरप्लेन नहीं चला करते थे और ना ही गाड़ियां हुआ करती थी। तो मेन जो उनका ट्रांसपोर्ट का एक जरिया था वह हॉर्स ही था। तो इनके यहाँ पर एविडेंस तो मिले थे लेकिन यह उनके बारे में जानते नहीं थे, उनके यूज के बारे में। द नेक्स्ट है यहाँ पर आगे आ जाते हैं, क्या हो जाएगा भाई। द नेक्स्ट है यहाँ पर बनावली। बनावली की बात कर लेते हैं तो 1974 में आर एस बिस्ट के द्वारा इसकी खुदाई कराई गई थी। हिसार के, जो कि हरियाणा का हिसार डिस्ट्रिक्ट है, हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में इसकी लोकेशन है। यहाँ से मोती हुए, बारले यानी कि जौ हुए, पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा संस्कृति दोनों के ही यहाँ पर साक्ष्य मिले। यानी कि अगर मैं हड़प्पा सभ्यता की भी बात करूं तो इसे तीन पार्ट में विभाजित किया जाता है। एक तो है यहाँ पर प्री हड़प्पा, एक है मैच्योर, ठीक है, मैच्योर जो कि हड़प्पा सभ्यता रही है, और एक रहा है वह दौर जब यह डिक्लाइन जब यह डिक्लाइन की ओर यानी कि अपने पतन की ओर जब यह बढ़ चले थे, और यह वह समय था अंतिम जो कि कुछ 1400 बीसीई का समय यहाँ पर रहा था, ठीक है, याद रखिएगा। Then next आगे आ जाते हैं धोलावीरा। धोलावीरा की बात करूं तो भारत की जो कि 40 वर्ल्ड हेरिटेज यहाँ पर साइट्स हैं उसमें भी शामिल है धोलावीरा, जो कि 1985 में आर एस बिष्ट, क्या हो जाएगा भाई, आर एस बिष्ट के द्वारा इसकी खुदाई कराई गई थी। गुजरात के रण ऑफ कच्छ में इसकी लोकेशन है और जल दोहन प्रणाली यानी कि एक तरह से वाटर्स और वाटर रिजर्वर, आपको पता है उस समय में भी लोग जल के निकास यानी कि प्रॉपर वे में नालियों को बनाया करते थे और साथ ही वाटर को कलेक्ट करने के लिए यानी कि जल के संचय के लिए वह स्टेप वेल हुआ, कुएं हुए, इन सभी को भी वह बनाया करते थे ताकि उसे क्या किया जा सके, उसको यूज किया जा सके, जैसे कि इरिगेशन में या फिर अपने अदर कार्यों में वह जल को संचय करके यानी कि इकट्ठा करके उसको यूज भी किया करते थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो यह कुछ Harappa सभ्यता के स्थल हैं जो कि मैंने यहाँ पे आपको पढ़ाए हैं। जो स्टूडेंट्स लेट क्लास में जुड़े हैं वो सभी देख लीजिएगा और इससे एक चार्ट पेपर आप बना लेना। मैक्सिमम क्वेश्चंस आप लोगों के Harappa civilization से इनके ऊपर ही पूछे जाते हैं, ठीक है, तो आप इन सभी से यहाँ पर भाई नोट्स बना लीजिएगा। इसके साथ ही आप सभी यहाँ पर भाई याद रखिएगा कि 25 से लेकर के यहाँ पर जरा देखिएगा कि भाई 25 अगस्त से लेकर के इकतीस अगस्त के बीच में यानी कि पूरा लगभग वन वीक के आसपास यहाँ पर आपकी जो कि क्लासेस हैं वह Unacademy एप्लीकेशन पर होंगी as a free special class. इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है, ये मत सोचिएगा कि कुछ पेमेंट करना है, ये करना है, कुछ भी पे आपको नहीं करना है, बिल्कुल फ्री क्लास आपकी रहेंगी। इसमें आप लोग यहाँ पर टॉप एजुकेटर के साथ में लाइव चैट कर सकते हैं, आप यहाँ पर पोल्स के थ्रू क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि कितने क्वेश्चन आपने सही किया, आपको नोट करने की जरूरत नहीं है। आपको ये भी पता चल जाएगा कि क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स थे आपका स्कोर उनसे बेहतर रहा कि नहीं, ठीक है। साथ ही आपके यहाँ पर डाउट्स को क्लियर भी किया जाएगा। और इसके लिए आप क्या करेंगे कि भाई आप सभी जो कि है यहाँ पर मुझे ज्वाइन कर लेंगे, जो कि यहाँ पर Unacademy एप्लीकेशन पर जाकर के आप सभी मुझे यहाँ पर अच्छे से ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि डेली यहाँ पर अपनी क्लास मेरी रहती है। साथ ही आप यहाँ पर मेरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें कि 12:30 पीएम डेली अपनी क्लास यहाँ पर रहती है। तो आप सभी मेरे साथ यहाँ पर क्लासेस से भी यहाँ पर जुड़ सकते हैं, प्लस कोर्स में भी, ठीक है। साथ ही भाई आप सभी यहाँ पर अपने कोर्स के बारे में भी याद रखिएगा कि आप सभी मेरे कोड को यूज करते हुए यानी कि SOTY कोड को यूज़ करते हुए आप सभी 50 परसेंट से भी ज़्यादा डिस्काउंट के साथ में अपने एसएससी बैच, चाहे आपका सीजीएल का है 2024 का, या स्टेनो का है, या जीडी का है, या दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का है, कोई सा भी बैच है, आप यहाँ पर एक बार एनरोल करने के बाद इजीली सभी के सभी एसएससी के बैचेस में यहाँ पर पढ़ सकते हैं। क्या करना है कि भाई आपको अगर आप 24 महीने के लिए कोर्स को लेते हैं तो इसमें आपको छः महीने बिल्कुल फ्री पढ़ने का मौका मिलेगा, जो कि चार हज़ार पाँच सौ रुपये में यह बैच आपको मिलेगा। इसके साथ ही यदि आप 12 मंथ्स के लिए बैच को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कि एक साल के लिए अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको इसमें तीन महीने बिल्कुल फ्री पढ़ने का मौका मिलेगा। और यह जब आप मेरे कोड को यूज़ करेंगे, यानी कि S O T Y S O T Y code को यूज़ करने के बाद आपको जो यह बैच है यह 50 परसेंट से भी ज़्यादा डिस्काउंट पर मिल जाएगा, ठीक है, जो कि दो साल के लिए आपको चार हज़ार पाँच सौ रुपये में और एक साल के लिए आपको यह चार हज़ार रुपये में यहाँ पर बैच मिलेगा, ठीक है। इसके साथ ही भाई आप सभी डेली मेरी क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। डेली सुबह 11 बजे और शाम को 7 बजे यूट्यूब पर मेरी क्लास होती है, तो आप सभी यूट्यूब पर भी मुझे यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल चलिए आज की क्लास को हम सभी यहाँ तक रखते हैं। आप सभी अब मुझे मिलिएगा 11 बजे अपनी लाइव क्लास में। सेशन आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए इसी तरह के स्पेशल सेशंस लाने के लिए, ठीक है। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।